हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागत था आपका IT&CTS वेले टेट्चल में दोस्तों आज मैं आपको दाऊंगा जर्णल डिसिप्लिन इंद इंस्ट्यूट जो भी हम संसान में एडविशन लेते हैं तो क्या क्या डिसिप्लिन का में पालन करना चाहिए इसके बारे बताऊंगा त विडियो आपको अच्छे लगी तो वीडियो को लाईक शेल और सिस्क्राइब करना न भूले दोस्तों चलिए दोस्तों को हम सुरू करते हैं कि सबसे पहले दोस्तों के टाइप में होता है कि संस्थान में समाने अनुसासन बनाये रखने के लिए हमें किन-किन बातों का व दोस्तों जब भी जब एक छात्र और दोगी परसिक्षन संस्थान में दाकिला या परवेस लेता है तो उसे सबसे पहले संस्थान में समाने नियुमों का पता होना चाहिए ताकि वह अपना परसिक्षन सपलता पूरवक गर्वन कर सके इसके लिए ने मिलखित बातों की और विशेज ध्यान देना चाईए तो सबसे पहले निस्षित किये गये स्माह अनुसार आएं वाजाएं ठीक को अनुस्तान में कारत अनुदेशक वस्टाप का पुरा समान देना चाहिए यानि इनको गुड मॉर्निंग नमस्ते सा स्रेकाल वगरा विस्ट करना चाहिए जो था है कभी भी संस्तान में धुरुमपान यादि ना करें ठीक है दोस्तों कभी भी संस्तान में आप हैं तो स्टाडी के लिए गया है तो वहां पे धुरुमपान नहीं करना चाहिए पांचवा हमारा संस्तान में लगी मसीनट्री को जब तक न चलाएं जब तक आपको आपके अनुदेशक उसके बारे में पूर्ण ग्यान न दे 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 थी दोस्तों कभी आप जो मसीनट्री है उनको बिना ग्यान के नहीं चलाना चाहिए नहीं तो आपका ही नुकसान होगा आपके चोड़ चाट लग जाए ठीक है तो जब तक नहीं चलाना चाहिए जब तक कि हमें अनुदेशक उसके बारे में ना बता दे कि क्या चीज इसमें वर्किंग पर करिया है ठीक है छटा दोस्तों बिजली की नंगी तारों को ना चूए बिजली के अगर नंगी तार हो कभी भी हाथ से रोकने की कोसिस ना करें ठीक है चलती मचीनों को हाथ से नोकरना चाहिए तो हाथ में फैक्शर वगर आ जाएगा आटवा पॉइंट है सभी विस्यों का समय सार्णी नुसार अध्यान करें दोस्तों समय सार्णी नुसार अध्यान मतलब कि एक टाइम टेवर बनाएं और उस टाइम टेवर के नुसार ही उसको पढ़ें ठीक है इसे बहुत ज़्यादा है एक्जाम में सबस्तार कि नुए 23rd होता है फ darle के लिए ठीक है यह उसको नुब यूज akan road होता है जो उसका यूज हमैं थोड़ी जगां यूजब लिए इसको ठोकेंगे थो प्लायर भिषुक्टा है उसलिए में जिसका परयोग करें यह अंत्याइकницर है मतलब यह ऐए वजित कारे खारे हैं। जरूर ब्रदास्री जोमेला और रग्दान में पुरा भाज लेता है। दोस्तों आपका संस्थान में अलग ही नाम होगा ठीक है और आप अलग ही स्टूडेंट दिखाई देंगे अपने संस्थान में करेंट संस्थान द्वारा इंडस्थे विजीट और जोब ट्रेनिंग में छातों को भाग लेन Bendix को दिखाई जब धूर आपको पर ऐसे इसान अनुजित कारे ना करें जैसे कि आपका और आपके संस्थान का नाम खराब हो जोस्तों कभी हमें एसे काम नहीं करना चाहिए जैसे कि उसांस्थाइब दाइबर को पीड भी द्रीक चाहिए, यहा जूंड बनाकर तो इसा नहीं करना चाहिए, और आपके स्टान का इनाम खरा होता है, व्ल्ण की तुदिंट ने ऐसा किया है ते रही कि पर सिक्शन और 16 जीवन का मुल्य समय होता है इसे वेर्थ ना गमाएं दोस्तों आपका डियर्ट ट्रेनिंग है आई टीए बगर करते हैं तो आप की एक मुल्य टाइम होता है वान यार टू इयर का होता है एक कोर्स तो आप जो है इसको अच्छे सीखें और कभी भी अपना समय खराब न करें ठीक है चौदवाय संस्थान में चल रही गतिवीदियों में आनावस्चयक अश्तछेफ ना करें तो संस्थान में जो गतिवीदी चलती है जैसे की किसी भी ट्रेड में कोई था उसको जागे आप इसे ना चुए ठीक है जो जन करी नहाँ तो चूना इने चाहिए तो अपने कारे में दख्ष हो सके दोस्तों कोई भी हम अपना कारे कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छे से उसको ध्यान से सीखना चाहिए ठीक है ताकि हमें कोई भी जॉब कोई भी कंपनिया में असानी से रख लें ठीक है स्वालवा हैं हमें अपने सहीख्यों करें तथा उन्हें समयान दें कोई भी सहीख्यों अगर आपको कमजोर है तो इस साथ देना चाहिए और उसको सिखाना चाहिए क्या सहोता है में अपने अपने परीसर को साब शुतर रखे तो अच्छा लगई बीमारीयों और कोड़ होताँ द्रैस कोडd प्रिख्षा में परिख्षा से पूर्व अपनी त्यारी कर ले दोस्तों त्यारी कर मैं यानि ऑगल की प्रांशे तूरा ना बनाएं जेए जो सकता है और आपका साल भी खराब हो सकता है तो ऐसा कारे ना करें ठीक है किस वाप पॉइंट दोस्तों प्रेक्टिल कारे करते से मैं सुरुक्ष्छे सभाणियों का अपना है जोस्तों कभी जब भी आप प्रेक्टिकल कर रहे हैं जैसे वेल्डिंग कर रहे हैं आप तो हाथ में स्थान में करना चाहिए इससे जब भी आपने स्कूल त में करना चाहिए आप अपने उसा प announcements को आप लिक्यार की पर को कि यह समझत भूआ यह नहीं सब्सक्राइब कर दें की नुक्तन है तो इस विदियो को लाइक करें दोस्तों के साथ है विदियो को इसे विजो करके दें अक darkness कर आते रहोंगा ठीक दोस्तों और अपने जो सुझाव है कि अब इस कमेंट बॉक्स में लिखें ठीक है तो वीडियो को देखने के लिए आपका धर्निवाद मिलते अगली वीडियो में थैंक्स पर बाचिंग